दोस्तों, mutual funds plan की अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो पिछले 10 सालों में जिन लोगों ने एक दो लाख रुपए निवेश किए हैं उनके पास आज की डेट में 25 से लेकर 30 लाख रुपए का फंड है। यानी कि अगर हम mutual funds ग्रोथ की बात करें तो ये उन्हें 5 से लेकर 6 गुना ज़्यादा मिला है बैंक FD के मुकाबले। क्योंकि mutual funds में हम जब भी निवेश करते हैं तो हमेशा हमारा ये टारगेट रहता है कि हम कम पैसे निवेश करके कैसे एक बड़ा फंड बना सकें। क्योंकि आप बैंक FD या फिर एलआईसी या फिर किसी और सेफ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन की बात करेंगे तो आपको ब्याज दर ज़्यादा नहीं मिल पाएगी। लेकिन अगर हम mutual funds plan की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको कंपाउंड रिटर्न काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है और आप कम पैसे निवेश करके अपने किसी भी गोल को आसानी से पूरा कर सकते हैं। अगर पिछले 10 साल की बात की जाए तो mutual funds के अंदर लोगों का रुझान काफ़ी ज़्यादा हुआ है और जिन लोगों ने कम पैसे भी निवेश किए हैं उन्होंने एक बड़ा फंड बनाया है। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि स्टॉक मार्केट लगातार अपने हायर लेवल टच कर रही है, जिसका फ़ायदा mutual fund स्कीमों को साफ तौर पर मिलता हुआ दिखाई देता है। क्योंकि अगर हम कुल mutual fund AUM की बात कर लें तो वो 40 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा हो चुका है। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम पिछले सिर्फ एक साल के रिटर्न की भी बात कर लें mutual funds की, तो कई scheme ऐसी हैं जिन्होंने 50% से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। लेकिन आमतौर पर mutual funds के अंदर हम इतना रिटर्न एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। किसी साल आपको इससे कम भी रिटर्न मिल सकता है, लेकिन एफिशिएंट रिटर्न अगर आपको कम भी मिलता है तब भी आप mutual fund से कम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड काफ़ी जल्दी और आसानी से बना सकते हैं। क्योंकि अगर आप रिस्क लेकर mutual funds में पैसे निवेश करते हैं तो उससे आपको प्रॉफिट भी काफ़ी ज़्यादा होता है। लेकिन अगर आप ये सोचेंगे कि हम डायरेक्ट स्टॉक मार्केट के अंदर ही पैसे को निवेश कर देते हैं, उससे भी हम करोड़पति बन सकते हैं, तो दोस्तों ऐसा आपको करना काफ़ी मुश्किल होगा। क्योंकि स्टॉक मार्केट के अंदर अगर आप निवेश करेंगे तो आपको ये पता नहीं होगा कि किस स्टॉक में आपको पैसे को निवेश करना है या फिर किस स्टॉक से पैसे को निकालना है। अगर आप इसका एग्जाम्पल देखना चाहते हैं तो पेटीएम का शेयर देख सकते हैं। पिछले दो दिन के अंदर ही 40% से ज़्यादा की गिरावट है। क्योंकि दोस्तों अगर आप सही शेयर पिक नहीं कर पाते हैं और कंपनी की बैलेंस शीट अच्छी नहीं है, फंडामेंटल वीक है, ऐसे स्टॉकों में अगर आप पैसे निवेश करते हैं तो लॉस लेते हैं। इसलिए आपके पास mutual funds का काफ़ी अच्छा ऑप्शन होता है जहां पर आप कम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं। हम ज़्यादा की बात नहीं कर रहे हैं। अगर आप लमसम एक बार यहाँ पर बचत कर लेते हैं इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये का, दोस्तों कोई ज़्यादा बड़ी रकम नहीं है। अगर आप इसे बचत कर लेते हैं और निवेश करते हैं तो इससे आप अट्ठानवे लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। अट्ठानवे लाख रुपए एक बड़ा फंड है और इससे आप अपनी किसी भी ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं। और आज हम जो फंड लेकर आए हैं दोस्तों वो मिड कैप कैटेगरी का ऐसा फंड है जिसने लगातार जो रिटर्न है वो काफ़ी बेहतरीन दिया है। इस फंड के अगर हम ऑल टाइम के रिटर्न की बात करें तो ये 21.46% है और दोस्तों ये कंपाउंड रिटर्न है। जबकि अगर हम लास्ट फाइव ईयर की बात करें तब भी इस फंड ने 22% से ज़्यादा का रिटर्न, लास्ट थ्री ईयर में 22.39% का रिटर्न, लास्ट वन ईयर में 36% का रिटर्न, लास्ट सिक्स मंथ में 13.91% का रिटर्न दिया है। फंड है Axis growth fund direct plan growth. और दोस्तों mutual funds के अंदर अगर आप plan में निवेश करते हैं तो यहाँ पर अगर आपको एवरेज रिटर्न जैसे कि इस फंड का साढ़े इक्कीस परसेंट के आसपास है, लेकिन इससे कम यानी कि आपको सिर्फ 20% का रिटर्न मिल जाता है। और यहाँ पर आप निवेश करते हैं एक बार सिर्फ इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये यानी कि forty one thousand six hundred fifty rupees अगर आपको बीस परसेंट रिटर्न मिलता है। अगर हम पाँच साल के टाइम पीरियड की बात करते हैं तो इसमें आपको रिटर्न मिलेगा इकसठ हज़ार नौ सौ नवासी रुपये, यानी कि यहाँ पर पाँच साल में इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की जो वैल्यू होगी वो बढ़कर एक लाख तीन हज़ार छः सौ उनतालीस रुपये की हो जाएगी। लेकिन अगर आप 10 साल के लिए इस पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की जो वैल्यू होगी वो बढ़कर दो लाख सत्तावन हज़ार आठ सौ छियासी रुपये की होगी और रिटर्न इसमें दो लाख सोलह हज़ार। लेकिन पंद्रह साल में अब आपको कंपाउंड रिटर्न का बेनिफिट मिलेगा। इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की वैल्यू बढ़कर छः लाख इकतालीस हज़ार सात सौ दो रुपये की होगी और रिटर्न इसमें छः लाख रुपए। लेकिन 20 साल के अंदर यहाँ पर इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की वैल्यू बढ़कर पंद्रह लाख छियानवे हज़ार रुपये की अब आपको मिलेगी और पंद्रह लाख पचपन हज़ार रुपये का रिटर्न। लेकिन दोस्तों 25 साल में इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की वैल्यू बढ़कर उनतालीस लाख तिहत्तर हज़ार की होगी और इसमें रिटर्न आपको मिलेगा उनतालीस हज़ार इकतीस हज़ार रुपये का। लेकिन दोस्तों 30 साल के अंदर अब यहाँ पर इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की जो वैल्यू होगी वो बढ़कर अट्ठानवे लाख छियासी हज़ार रुपये आपको मिलेगी और रिटर्न इसमें अट्ठानवे लाख रुपये से ज़्यादा का होगा, यानी कि आप सिर्फ इकतालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये से ही करोड़पति बन सकते हैं। दोस्तों जिस फंड की हम बात कर रहे हैं, अगर हम यहाँ पर बात करें उन स्टॉकों की जिसमें इस Mutual Fund plan के पैसे को निवेश किया गया है, यहाँ पर इसकी होल्डिंग में कुल मिलाकर जो स्टॉक हैं वो है 96 जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। और अगर हम टॉप होल्डिंग की बात कर लें तो इसमें Bajaj finance, Torrent power, Cholamandalam investment, Avenue Supermart, Tata Elxsi, Sundaram finance, यानी कि दोस्तों ऐसे स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है जिनके अंदर ग्रोथ काफ़ी बेहतरीन मिलेगी, जबकि सबसे ज़्यादा पैसा इक्विटी के अंदर 98% पैसा यूज़ किया गया है टोटल फंड साइज का, और फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा पैसे को निवेश किया गया है। जबकि अगर हम फंड के बीटा की बात करें तो ये 0.93 का है। बीटा अगर एक से फंड का कम होता है तो फंड के अंदर रिस्क कम माना जाता है और प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा, और फंड का एक्सपेंस रेशियो काफ़ी कम है 0.57% का। लेकिन दोस्तों अगर टैक्स की बात करते हैं तो Mutual funds में 10% एल टी सी जी टैक्स होता है। एक साल के बाद अगर आप पैसा निकालते हैं और 1 लाख से ज़्यादा प्रॉफिट होता है तब फंड को श्रेयस, हितेश और विनायक मैनेज कर रहे हैं, जबकि axis एएमसी के पास दो लाख तिरसठ हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का यूएम है। एसेट के हिसाब से रैंक 7 नंबर पर और फंड हाउस 2009 में स्टार्ट हुआ था। जबकि दोस्तों अगर हम फंड के current NAV net asset value के प्राइस की बात करें तो यह है ट्वेंटी सेवन रुपीज़ नाइन्टी टू पैसे का, यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं और जो भी एनएवी का प्राइस होता है इसके हिसाब से ही आपको यूनिट लॉट की जाती हैं।
फंड की रेटिंग है फोर और फंड का ईयूएम है दस हज़ार सात सौ बाईस करोड़ रुपए, यानी इतने पैसे लोगों ने इस plan के अंदर निवेश किए हुए हैं। लमसम में निवेश करना चाहते हैं तो पाँच हज़ार मिनिमम से कर सकते हैं और एसआईपी के थ्रू सौ रुपये। तो दोस्तों axis के इस बेहतरीन फंड के अंदर आप लमसम एक बार इकतालीस हज़ार रुपये का निवेश करके भी लगभग एक करोड़ रुपये का फंड बना सकते हैं और अपने किसी भी गोल को बहुत जल्द पूरा कर सकते हैं। अगर आपका टारगेट है कम समय में एक बड़ा फंड बनाने का, तो यहाँ पर आप अपने पैसे को ज़्यादा निवेश करके कम टाइम में एक बड़ा फंड बना सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।